Audio Jungle.
नमस्ते, मेरा नाम Dr. Amol KElkar है। मैं एक साइकेट्रिस्ट हूँ, साइकोलॉजिस्ट हूँ, डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट हूँ और हमारा खुद का हॉस्पिटल है अकोला में, जो महाराष्ट्र में पड़ता है। हमारे हॉस्पिटल का नाम है केलकर हॉस्पिटल। आज जो टॉपिक के आज जो टॉपिक जिसके बारे में इंफॉर्मेशन मैं देने वाला हूँ वो है agoraphobia. अब agoraphobia क्या है? agoraphobia मतलब ऐसी सिचुएशन जहाँ से एस्केप करना बहुत ही डिफिकल्ट है, उस चीज का डर लगना कि मैं उस चीज में फंस गया हूं, उसको बोलते हैं agoraphobia. agoraphobia बहुत सारे बुक्स में ऐसा बताया गया है कि ये panic attack और panic डिसऑर्डर के बराबर है और उसी के साथ साथ ये होता है। agoraphobia मतलब वो सिचुएशन जहाँ भीड़ भाड़ हो, बहुत ज्यादा गर्दी हो, जहाँ पब्लिक ट्रांसपोर्ट हो और उस सिचुएशन में वो व्यक्ति को ऐसा लगने लगता है कि यहाँ से भागना, यहाँ से निकलना नामुमकिन है और तब पेशेंट को जो सिम्टम्स होते हैं, डर लगता है, भीति महसूस होती है, पसीना आता है, उसको लग, उसको बोलते हैं agoraphobia. ये बहुत ही कॉमन बीमारी है और ये panic attack, panic disorder के साथ पाई जाती है बहुत बार। agoraphobia में होता क्या है कि जब ये व्यक्ति कोई भी पब्लिक प्लेसेस पे या क्राउडेड प्लेसेस पे जाता है, फॉर एग्जाम्पल अगर बस में ट्रैवल कर रहा हो, अगर उड़ान भर रहा हो प्लेन में, ट्रेन से ट्रैवल कर रहा हो, या किसी फ्यूनरल में गया हो, या किसी प्रोसेशन में गया हो, या पार्किंग स्पेस में गया हो, मूवी में गया हो, ऐसी कोई भी चीज जहाँ बहुत ज्यादा जैम पैक्ड क्राउड है, बहुत ज्यादा लोग बैठे हुए हैं, <coughs> उस समय वो व्यक्ति को ऐसा लगने लगता है कि अब यहाँ से भागना, यहाँ से निकलना, यहाँ से एस्केप करना नामुमकिन है, यहाँ से मैं निकल नहीं सकता। और अनफॉर्चुनेटली अगर लोग दौड़ने लगे तो मैं फिर मुझे तकलीफ होने लगेगी, मुझे हार्ट अटैक आ सकता है, मुझे पसीना आ जाएगा और मैं मर जाऊँगा। तो उसको बोलते हैं agoraphobia. agoraphobia बहुत ही कॉमन बीमारी है। अगर आपको लगता है कि हाँ मुझे agoraphobia है तो इससे भागने की जरूरत नहीं है, इसकी treatment लेना बहुत ही आवश्यक है। अगर आपको लगता है कि हाँ मुझे ऐसी जगह पे डर लगता है, छाती में दर्द होता है, पसीना आता है, पूरे चेस्ट में कंपन महसूस होता है, पेट में दर्द होता है, पूरे बॉडी में फ्लशेस आ रहे हैं, पूरे चेहरे पे फ्लशेस आ रहे हैं, तो आपको agoraphobia है और आपको treatment लेना अत्यंत आवश्यक है।
agoraphobia में अगर आप साइकेट्रिस्ट के पास जाते हैं तो प्रॉपर मेडिसिन्स और प्रॉपर काउंसलिंग से आप ये agoraphobia से मुक्ति पा सकते हैं और एक नया जीवन, नया ट्रांसफॉर्म्ड लाइफ आपको मिल जाएगा। agoraphobia के बारे में ये जानकारी जो थी वो आपको अगर पसंद आती है तो ये वीडियो को जरूर लाइक करिए, ये वीडियो को शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मेरा दावा है कि अगर आप ये वीडियो agoraphobia जिसको है, यानी बंद जो चीजें हैं उसको, उसमें अगर रहने का डर किसी को है और अगर आप वो वीडियो किसी को बताते हैं तो ये वीडियो देखकर लोगों को बहुत ज़्यादा अवेयरनेस हो सकता है। agoraphobia में एक ही टेक होम मैसेज है, वो ये है कि अगर आपको ऐसी चीज़ों में डर लग रहा है, ऐसी घटनाओं में आपको डर लग रहा है, तो आप डेफिनेटली साइकेट्रिस्ट को मिलना चाहिए आपने, आपका ये प्रॉब्लम पूरी तरह अच्छा हो सकता है। मैं जल्द ही आगे का वीडियो लेके आऊंगा, तब तक के लिए ये वीडियो एंजॉय करिए। तब तक के लिए धन्यवाद।